Hey guys, welcome to my new blog. So आप सबका न्यू ब्लॉग में वेलकम है। और फ्रेंड, आज का मौसम बहुत ही बहुत ही अच्छा है, तो मैं मौसम की फुल फुल मज़े ले रही हूँ। और जब भी मौसम अच्छा होता है तो मैं मौसम के फुल मज़े लेती हूँ। जैसे ही मैंने देखा कि मौसम आज बहुत अच्छा है और वैसे ही मैं घूमने चली आई ऊपर, तो मैं नहा धो ली हूँ। बस अभी कंघी अंगी नहीं कर किया है, तो कंघी अंगी करना बाकी है। तो मैंने घूम लिया और फिर मैं आ गई अपना नीचे। तो अभी जुड्डा बना लिया है, अभी मुझे अपना कंघी वगैरह भी करने जाना है, लेकिन मैं अभी कंघी अंगी नहीं किया है। और मैं किचन में आ गई, तो वैसे पार्ट साफ़ ही था नाइट का, फिर भी मैं एक बार कर ही लेती हूँ। मैंने आप लोगों को बताया था मेरे किचन में छिपकली नहीं आती है, बहुत अच्छी बात है। और फिर भी मैं कर लेती हूँ, कोई भी मक्खी अक्खी फिरती रहती हैं। और फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हो मैं अभी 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 दही लेकर बैठी हूँ। दही तो दही घोल रही हूँ, लस्सी बना रही हूँ। दही बहुत ही कम था और मैंने इसमें बहुत ज़्यादा पानी ऐड कर दिया, लेकिन उसके लिए मैं शक्कर देख रही हूँ, शक्कर डब्बे में ख़त्म हो गई। तो ये किराना आया था, कुछ कुछ सामान रखा हुआ है, लेकिन अभी मैंने डब्बे में नहीं रखा है। और जब वो मतलब वो टाइम मिलेगा तब मैं रख दूँगी। तो अभी मैं शक्कर उसमें चीनी डालने के लिए लस्सी में निकाल लेती हूँ। और ये सारा सामान है वो मैं अभी इधर ही रखा छोड़ देती हूँ, और जब भी मुझे टाइम मिलता है फिर मैं डब्बे में एक एक करके रख दूँगी। तो मैं दही घोलने के लिए बैठी थी, तो दही अपना कंप्लीट कर लेती हूँ। उसके बाद तो दही बहुत ही कम है तो मैंने पानी ऐड कर दिया है। और आजकल पता है गर्मी का मौसम है, तो गर्मियों के मौसम में दूध दूध बहुत ही कम मिलता है। तो अब तो बहुत ही कम आता है हमारे यहाँ, एक के जी दूध आता है, उसमें से भी डुग्गू पी लेता है, चाय भी बन जाती है। मैं बहुत ज़्यादा चाय पीती हूँ, आप लोगों को पता ही है। और उसमें से दही भी तो भाई बहुत मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए पतला ही पीना पड़ रहा है। और रखा है वैसे तो, लेकिन जमाया नहीं है, कल भूल गई रात में। ये परसों का दही है तो पी लेते हैं। छोटे छोटे गिलासों में मैंने दे दिया है, और कांच के गिलास भी हैं, लेकिन ना कांच के गिलास में मैंने इसलिए नहीं दिया था, क्या है कांच के गिलास बड़े थे तो उनमें बहुत ज़्यादा दही बनता, वो आधा जाता तो अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैंने प्लास्टिक के गिलास में लेके सबको दे दिया एक एक करके। और हमने दही यही पी लिया और अब करने लगे अपना काम। तो मैं दाल रखे दे रही हूँ बनने के लिए, फिर मैं जाऊँगी अपना काम करने ऊपर छत पे अपना बाल कंघी अंगी करने। तो उससे पहले दाल रख दी है, दाल बॉयल हो रही बॉयल हो रही है।
तो फ्रेंड्स हम आ गए छत पर, तो अपना बालों में लगा रहे हैं सीरम। तो आज मैं लगा रही हूँ काफ़ी टाइम बाद सीरम, काफ़ी टाइम बाद नहीं सॉरी पहली बार सीरम लगा रही हूँ। मुँह से एकदम निकल गया कि काफ़ी टाइम बाद, लेकिन नहीं <coughs> सच बता रही हूँ फर्स्ट टाइम सीरम लगा सीरम लगा रही हूँ, हेयर सीरम। तो ये आयुर्वेदिक सीरम है और इससे बाल मैं उसके बाद लगाने के बाद बहुत अच्छे हो गए थे सच में। और मैं तो सोच रही कि अब मैं सीरम को ही यूज़ किया करूँगी, बालों में तेल कम डाला करूँगी कभी-कभी, लेकिन सीरम हमेशा यूज़ किया करूँगी बाल धोने के बाद। मुझे तो बहुत पसंद आया सच। और मैं ज़्यादातर कंघी कंघी अंघी करने में ऊपर ही छत पर ही आती हूँ, मुझे यहीं अच्छा लगता है और यहीं सीढ़ियों के पास करती हूँ। यहाँ बढ़िया से खड़े हो जाते हैं आराम से, मतलब कंघी अंघी कर लेते हैं। और नीचे तो ड्रेसिंग टेबल में सच बताऊँ तो मेरा मन नहीं होता है उसमें, क्योंकि बहुत रूम में अंधेरा कितना भी लाइट लगी है लेकिन फिर भी मुझे ड्रेसिंग टेबल में दिखता है तो अंधेरा सा ही लगता है, इसलिए मेरा मूड ख़राब हो जाता है। मुझे तो बढ़िया खुले में जो अपना गाँव का वो है, जैसा बोलते हैं ना गाँव में जो, अब यहाँ कौन ड्रेसिंग टेबल में मुँह देखता है, किसी के घर मिलेगी भी नहीं, मेरे घर है तो क्या हर किसी के घर तो नहीं है, फिर भी चलो हम देख लेते हैं उसी में। और छोटा भी शीशा है तो हम कंघी अंघी करने ऊपर ही आते हैं। तो हमने कंघी अंघी करके फिर ऊपर अपना नीचे आ गए किचन में। तो अब किचन में कर रहे हैं काम। तो हम दाल तो बॉईल करने रख ही गए थे और अब हम छोंके दे रहे हैं दाल। तो हमने तुअर की दाल, और आज बहुत ही बड़ी गड़बड़ हो गई यार, आज मेरे साथ बहुत बड़ा धोखा हो गया। आज मैंने दाल रख दी थी और कम आंच पे ही रखी थी, मतलब धीमी गैस कर गई थी, फिर भी और पूरा जाल दाल जल गया और चिपक गया कुकर से, बहुत ही बदबू आने लगी, स्मेल आने लगी। और फिर मैंने बट किसी को बताया नहीं, अगर बता देती सब लोगों को तो, तो सब लोग यही कहते हैं ना तुम मौसम का मज़ा लो, यहाँ क्या खाना जल रहा है, खाने से मतलब काम से कोई मतलब नहीं है, मौसम के मज़े ले रही हो। ऊपर हम मौसम के मज़े लेने पहुँच गए और ऊपर अपना काम भी करने गए थे, ऐसा नहीं है, बालों में अपना सीरम लगाया था और फिर भी, भी खा लेंगे और शाम को भी। तो मैंने शाम तक के लिए दाल बनाई है, तो आप लोग देख रहे हो। हमेशा तो उनको स्मेल समझ में नहीं आती, मतलब ज़्यादा, आज उनको पता नहीं कैसे स्मेल आ गई, समझ में आ गई कि बोलने लगी दाल जल गई थी क्या, मैंने कहा हाँ। तो आप लोग देख रहे हो कैसी रूखी सूखी हो गई। तो आज तो मेरा दिमाग ख़राब हो गया था इस दाल के पीछे। और सासू माँ भी पूछ रही थी कैसे दल गई, तो मैंने, आप सब देख सकते हो दाल जल चुकी है और कुकर किस टाइप का हो गया है हो गया है, तो आप लोग देख रहे हो बहुत ही बुरा हाल हुआ है आज कुकर का। कुकर को साफ़ करते करते बहुत टाइम लग जाएगा, आधा एक घंटा लग जाएगा जब कहीं कुकर में से ये गंदगी छूटेगी, मतलब जो दाल चिपका हुआ है, जो जल गया है, वो बहुत ही टाइम लग जाएगा।
आज तो भाई रगड़ूँगी बर्तनों को, बहुत टाइम तक रगड़ना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स मैं अब कर लेती हूँ अपना मतलब सब्जी वब्जी तो छोंक दिया और रोटी भी बना लिया फ्रेंड्स। और तो अभी मैं क्या झाड़ू लगाने आई रूम में, तो मेरा रूम भी गंदा था, तो मैं सुबह सुबह साफ़ नहीं करती हूँ। जब मैं अपना काम करती जाती हूँ किचन का, जैसे रोटी आटा मार के रख दिया मैंने और सब्ज़ी बना के रख दिया, उनके बीच ही मैं वो ये सारा काम कर जाती हूँ अपने रूम का। तो ऐसे मेरा काम हो जाता है। सुबह ही सुबह जल्दी नहाना होता है, सब लोगों के लिए रोटियाँ सब्ज़ी बनाना होता है, तो मैं अपना रूम बाद में करती हूँ। तो अभी फ्री हूँ तो अपना रूम बाद मतलब रूम साफ़ कर ले रहे हैं और ये कम्बल अम्बल फोल्ड करके रख देते हैं। और रात में तो इतनी ज़्यादा सर्दी लगती है, जब हम ना आ, सो जाते हैं कूलर ऑन करके, इतना सर्दी लगती है बहुत ही ज़्यादा। फिर हमको कंबल ओढ़ना पड़ता है, लेकिन कंबल से भी कोई कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ऐसा लगता है कि रज़ाई ओढ़ लो, मतलब मोटा वाला कंबल ओढ़ लो या रज़ाई कुछ भी, तो तब कहीं मतलब कूलर बंद करते हैं और कोई भी बंद नहीं करता, मुझे ही बंद करना पड़ता है। तो हस्बैंड भी आ गए और हस्बैंड मतलब सभी लोग उठ गए, तो अब मैंने बिस्तर भी लगा दिया है। और मेरा बिस्तर, और हाँ मैं एक बात बताना और भूल गई आप लोगों को, मैं मैंने मंगाया है ऑर्डर कर दिया है चादर। मेरे पास चादर नहीं थी ना, तो मैंने कॉम्बो सेट कर दिए हैं। चादर बहुत ही जल्दी आने वाली है। तो मेरा भी बेड जग जग मंगाएगा, तो जग बेड अभी गंदा लग रहा है, क्या है धूल मिट्टी झीना, मतलब सीढ़ियाँ ऊपर से खुली हुई है, इसके ऊपर डिब्बी नहीं बनी हुई है, तो सारा धूल मिट्टी उड़ता है ना छत पे, वो सारा चीज़ सीढ़ियों पे आ जाता है। तो सीढ़ियों पर पर डे झाड़ू लगाना पड़ता है। वैसे अभी तक सर्दियों में पर पर डे झाड़ू नहीं लगाती, मतलब दो चार दिन बाद झाड़ू लगाती थी, तब गंदा ही नहीं दिखता था ना सीढ़ियाँ। और अब तो धूल धूल इतना डस्ट रहता है सीढ़ियों पे कि चढ़ो ना तो पैरों में चिपक जाता है, पैर काले काले हो जाते हैं, काले काले। तो वैसे भी हमें साफ दो बार, तो अब तो और गर्मी आ रही है तो धूल मिट्टी उड़ेगी तो दो दो तीन तीन बार हमको झाड़ू लगाना पड़ेगा। अब तो और काम बढ़ते जा रहे हैं भाई, और मेरे भी रूम में बहुत ज़्यादा डस्ट आ जाता है। तो हमने अपना खाना आना कंप्लीट करके किचन भी साफ़ कर दिया है। और हाँ, रोटियाँ आप लोगों को, रोटियों वाला मतलब रोटियों की क्लिप आप लोगों को नहीं दी है इस ब्लॉग में। क्या है, लाइट चली गई थी, तो लाइट चली गई थी तो मैंने ब्लॉगिंग नहीं की, ब्लॉग शूट नहीं किया, तो रोटियां बन गई रह गई, मतलब रोटियां तो बन गई लेकिन आप लोगों को दिखाना रह गई ना। और ये है हमारा काम, मतलब सारा काम किचन का हो गया, मेरे रूम का बचा है। तो मैं कर रही हूँ अपना कपड़ा फिर वो मतलब कपड़ा फोल्ड कर रही हूँ। झाड़ू तो मैंने लगा ही लिया, जब कपड़ा फोल्ड हो जाएगा और फिर मैं इनको चादर जो बिछा हुआ है तो उसको हटा दूँगी और जो सोफ़े के कवर उनको लगा दूँगी। जब मैं सोफ़े के कवर धो देती हूँ तो मैं चादर डाल देती हूँ उन पर। बच्चे अच्छे खेलते हैं तो बहुत धूल वूल चिपक जाता है, इसलिए मैं।